आप देख रहे हैं खूबसूरत से साइन एरिया के फ्लावरिंग प्लांट। ये winter season का सबसे बेस्ट फ्लावरिंग प्लांट होता है। इसमें हज़ार कलियाँ एक बार एक साथ खिलती हैं और इसके जो फ्लावर होते हैं वो एक महीने तक खिले रहते हैं ऐसे के ऐसे ही। तो आप अगर अपने गार्डन में फ्लावरिंग प्लांट ऐड करना चाहते हैं तो इस प्लांट को ज़रूर ऐड करिए। और ये साल्विया का प्लांट है, इसमें भी काफ़ी अच्छी फ्लावरिंग देखने को मिलती है winter season में। इसकी भी काफ़ी अच्छी ग्रोथ हो रही है। ये देखिए, ये वाला प्लांट भी मेरा काफ़ी अच्छी ब्लूम करने वाला है। इस पे भी कलियाँ काफ़ी बंचेस में आई हुई हैं। इसमें काफ़ी कलर आपको देखने को मिल जाएंगे। जो साइनेरिया के फ्लावरिंग प्लांट होते हैं उनमें बहुत सारे कलर मिल जाएंगे। मेरे पास भी तीन चार कलर मैंने ऐड किए हैं इस बार। ये दूसरा कलर है इसका और कलियाँ देखिए इस पे कितनी सारी आई हुई हैं। और ये साइड से मैरीगोल्ड के प्लांट भी लगा दिए हैं और गुलदाउदी के प्लांट भी लगे हुए हैं। जितने भी पौधे मेरे यहाँ पर लगे हुए हैं वो सब ज़मीन में लगे हुए हैं। काफ़ी स्पेस है मेरे पास में। ये गार्डन मैंने पहले आप लोगों के साथ में कभी शेयर नहीं किया है क्योंकि मैंने इसमें अभी फ्लावरिंग प्लांट लगाना शुरू किए हैं और काफ़ी अच्छे प्लांट हैं मेरे। ये देखिए कितनी अच्छी ग्रोथ है। ये नेक्स्ट कलर है साइन एरिया के प्लांट का और काफ़ी अच्छी ग्रोथ चल रही है प्लांट की। और देखिए ये बीच में मैंने इसमें गुलदाउदी के प्लांट भी लगाए हुए हैं। फ्लावरिंग स्टार्ट हो गई है। कुछ प्लांट में फ्लावरिंग स्टार्ट हो गई है और कुछ में कलियां अभी बन रही हैं, उनमें फ्लावर कुछ टाइम के बाद खिलेंगे। और ये साल्विया का नेक्स्ट पौधा है और ये साइनेरिया का नेक्स्ट कलर है। इसमें भी देखिए कितनी अच्छी ब्लूमिंग हो रही है इस टाइम पे। काफ़ी अच्छे फ्लावरिंग प्लांट होते हैं ये, इनको आप ज़रूर ऐड करिए अपने गार्डन में। बहुत अच्छी फ्लावरिंग करते हैं ये। बंचेस में फ्लावरिंग होती है। इसका पौधा थोड़ा छोटा ही रहता है, बड़ा नहीं होता है, लेकिन फ्लावरिंग काफ़ी अच्छी होती है। और इस साइड से मैरीगोल्ड के प्लांट लगाए हुए हैं इस वाली क्यारी में। यहाँ पे इसमें फ्लावरिंग अभी स्टार्ट नहीं हुई है। कुछ पौधों में एक दो फ्लावर आना अभी शुरू हो गया है, लेकिन अभी इसके प्लांट थोड़े छोटे हैं, थोड़े बड़े हो जाएंगे तो इसमें एक साथ जब फ्लावरिंग होगी तो काफ़ी अच्छी क्यारी लगेगी। ये उसका वीडियो भी आप लोगों के साथ में शेयर करूँगी। यहाँ पर भी ये winter season के फ्लावरिंग प्लांट लगे हुए हैं और ये जहाँ पे साइड से झाड़ियाँ लगा दी हैं, ये अभी थोड़ी छोटी हैं। और ये करी पत्ते का प्लांट है। देखिए ज़मीन में कितना अच्छा ग्रो हो रहा है winter season में भी। winter season में ज़्यादा अच्छी ग्रोथ नहीं होती है। जो करी लीव्स के प्लांट होते हैं वो येलो हो जाते हैं। जो गमले में लगा हुआ है मेरे पास पौधा, उसका भी वीडियो मैं आप लोगों के साथ में शेयर करूँगी। उसके जो लीव हैं वो येलो हो रही हैं, लेकिन ये काफ़ी अच्छे से ग्रो कर रहा है। और ये देखिए इधर भी मैरीगोल्ड के प्लांट लगे हुए हैं, ये भी अभी बहुत छोटे हैं। और ये डहेलिया के पौधे हैं, ये भी काफ़ी बड़ी क्यारी है डहेलिया की मेरी। इसमें काफ़ी अच्छे से ग्रो चल रहा है। ये सारे जितने भी प्लांट है डहेलिया के।
ये सब कटिंग से लगाए हुए पौधे हैं और बीच बीच में इनमें आपको गुलदाउदी के प्लांट भी देखने को मिल जाएँगे। इनमें फ्लावरिंग स्टार्ट हो रही है काफ़ी अच्छे से और अभी बारिश हो रही है, जनवरी का महीना है तो प्लांट थोड़े अच्छे से ग्रो नहीं कर रहे हैं, लेकिन मार्च तक इनमें काफ़ी अच्छी फ्लावरिंग देखने को मिलेगी और ये डेहलिया के पौधे काफ़ी अच्छे से ब्लूम करेंगे। ये देखिए गुलदाउदी के प्लांट पर कितनी अच्छी फ्लावरिंग हो रही है, काफ़ी अच्छी फ्लावर आए हुए हैं इस वाले प्लांट पर। और बीच बीच में इसी तरह से मैंने लगाए हुए हैं पौधे और डहेलिया के पौधे काफ़ी अच्छे से ग्रो कर रहे हैं। ये पहले लगाया था मैंने गुलदाउदी का प्लांट, इस पर फ्लावरिंग हो चुकी है पहले। और ये भी देखिए कितनी अच्छी इस पर पूरा भर के गुच्छों में फ्लावरिंग होती है गुलदाउदी के प्लांट पर भी। और एक डेढ़ महीने तक इसके जो फ्लावर होते हैं वो ऐसे ही खिले रहते हैं। और इस वाले प्लांट पर फ्लावरिंग हो चुकी है। जो फ्लावर खिल जाते हैं गुलदाउदी के, उनको ऐसे रिमूव कर देना चाहिए। इसमें दूसरी फ्लावरिंग भी मार्च लास्ट या फिर अप्रैल तक आपको देखने को मिल जाएगी। तो इसकी पिंचिंग ज़रूर कर दीजिए, मैं भी इसको पिंच कर दूँगी। और ये दूसरे वाला प्लांट है, इसमें भी काफ़ी अच्छी फ्लावरिंग हो रही है। तीन चार प्लांट मेरे पास गुलदाउदी के एक ही कलर के हैं, लेकिन काफ़ी अच्छे लग रहे हैं लगे हुए, जब भर भर के इनमें फ्लावरिंग होती है। और एक महीने तक, एक डेढ़ महीने तक इसके फ्लावर ऐसे के ऐसे ही खिले रहते हैं। ये भी उसी के साथ मैंने प्लांट लगाया था, जो पीछे प्लांट आपने देखा, इसमें भी इसी तरह से पिंचिंग करनी पड़ेगी मुझे, फिर इसकी ग्रोथ काफ़ी अच्छे से हो जाएगी। गुलदाउदी का पौधा आप एक बार लगा दीजिए, उसके बाद ये साल भर आपके पास रहता है, लेकिन इसमें फ्लावरिंग सिर्फ winter season में ही होती है। गर्मियों में इसकी ग्रोथ होती रहती है, लेकिन आपको फूल सिर्फ winter season में ही देगा यह पौधा। और नेक्स्ट सीज़न में तो और भी ज़्यादा अच्छी ग्रोथ हो जाएगी इसकी, तो फिर काफ़ी अच्छे से ब्लूम करता है। ये मैंने फर्स्ट टाइम अभी इनको लगाया है, जितने भी मेरे फ्लावरिंग प्लांट है। और ये येलो बेल्स का प्लांट है, ये पहले से ही लगा हुआ था, लेकिन इसकी कटिंग कर दी है हमने। इस टाइम पर इसकी कटिंग कर देनी चाहिए, फिर इसकी गर्मियों में इसमें फ्लावरिंग काफ़ी अच्छी होती है। तो अगर येलो बेल्स का प्लांट आपके पास है तो उसकी कटिंग कर दीजिए इस टाइम पर, फिर गर्मियों में काफ़ी अच्छी इसमें ब्लूमिंग होगी। और यहाँ पर ये पिटूनिया के प्लांट लगे हुए हैं, इनमें फ्लावरिंग स्टार्ट नहीं हुई है, कुछ समय के बाद इनमें फ्लावरिंग स्टार्ट हो जाएगी। और ये रोज़ का प्लांट भी लगा हुआ है, इसकी ग्रोथ स्टार्ट हो रही है, इसमें कंपोस्टिंग करनी पड़ेगी, मार्च तक इसमें भी फ्लावरिंग देखने को मिल जाएगी। थोड़ा लेट लगाए हुए प्लांट हैं ये सारे, जितने भी मैंने आप लोगों के साथ में शेयर किए। सिर्फ गुलदाउदी में अच्छी ब्लूमिंग हो रही है इस टाइम पर। और ये देखिए नेक्स्ट कलर है गुलदाउदी का, कितना प्यारा कलर है, काफ़ी अच्छे फ्लावर इसमें भी आए हुए हैं और काफ़ी टाइम तक खिले रहेंगे, ऐसे के ऐसे ही बहुत अच्छे लगते हैं। और जो मैरीगोल्ड के प्लांट है ये पहले लगाए हुए हैं, इनमें फ्लावरिंग स्टार्ट हो गई है, कलियां भी आना शुरू हो गई हैं इनमें।
और तीन चार पौधे ये एक ही कलर के इस साइड में लगे हुए हैं। काफ़ी अच्छा कलर है इस ये वाला गुलदाउदी का। ये देखिए कितनी अच्छी ब्लूमिंग हो रही है। एक डेढ़ महीने तक ऐसे ही खिले रहते हैं इसके फ्लावर, तो काफ़ी अच्छे लगते हैं देखने में। और जितने भी ये प्लांट है गुलदाउदी के सभी कटिंग से लगाए हुए पौधे हैं और इसमें अभी फ्लावर अभी आए नहीं है, कलर पता नहीं है। ये येलो वाला प्लांट है, ये भी काफ़ी अच्छी ब्लूम कर रहा है, काफ़ी टाइम से खिले हुए हैं इसके फ्लावर भी और काफ़ी खूबसूरत लग रहे हैं। ये नेक्स्ट पौधा है गुलदाउदी के। इस बार मैंने काफ़ी प्लांट ऐड किए हैं, जो फ्लावरिंग प्लांट है सारे winter season के ही हैं जो आप लोग देख रहे हैं। काफ़ी अच्छी ब्लूमिंग हो रही है, कुछ में हो चुकी है और कुछ में मार्च अप्रैल तक काफ़ी अच्छी ब्लूमिंग हो जाएगी। और डहेलिया के पौधे तो काफ़ी सारे इस बार ऐड किए हैं, तो बहुत सुंदर लगेंगे। उनका ओवरव्यू भी मैं आप लोगों के साथ में ज़रूर शेयर करूँगी। और ये पोंसाटिया का पौधा है, इसको कटिंग से इजीली ग्रो किया जा सकता है। काफ़ी खूबसूरत लगता है ये पौधा। और ये पिटूनिया के कुछ सीड ग्रो हो रहे हैं, काफ़ी अच्छे से इनकी ग्रोथ हो रही है। ये देखिए कितनी अच्छी ग्रोथ है। इनको हम फिर ट्रांसफ़र कर देंगे। और ये दूसरा गुलदाउदी का येलो कलर का ही फ्लावरिंग प्लांट है, इसमें भी फ्लावर आना शुरू हो गए हैं। और ये देखिए इस प्लांट की ग्रोथ कितनी अच्छी चल रही है, काफ़ी अच्छे प्लांट है। तो आप लोगों को मेरे गार्डन का ओवरव्यू कैसा लगा आप लोग मुझे कमेंट बॉक्स में लिखना मत भूलिएगा। पहली बार मैंने अपने गार्डन का ओवरव्यू आप लोगों के साथ में शेयर किया है, मुझे बताइएगा ज़रूर कि आप लोगों को कैसा लगा मेरा गार्डन। और इधर की साइड मैरीगोल्ड के प्लांट लगा रखे हैं, ये पहले लगा दिए थे तो इनमें काफ़ी अच्छी फ्लावरिंग हो रही है। और टू कलर हैं इसमें, एक डार्क है और एक लाइट कलर है। और ये यहाँ पे ये हिबिस्कस का प्लांट लगा हुआ है, सिंगल पैटर्न का देसी हिबिस्कस है ये। और सर्दियों में भी इसमें काफ़ी अच्छी फ्लावरिंग हो रही है। ये देखिए कितनी अच्छी इसमें कलियां आई हुई है, बंचेस में इसमें कलियां आई हुई है। ज़मीन में काफ़ी अच्छे ग्रो करते हैं प्लांट। और ये देखिए करी लीव्स, ये दूसरे वाला कली करी लीव्स है, ये भी ज़मीन में ही लगा हुआ है और काफ़ी अच्छी ग्रोथ है इस वाले करी लीव की भी। अगर आपके पास ज़मीन है तो आप ज़मीन में ज़रूर प्लांट लगाइए, काफ़ी अच्छे से ग्रो करते हैं वो, उनको ज़्यादा देखभाल की ज़रूरत भी नहीं पड़ती है। गमले में अगर प्लांट लगाते हैं तो उनको ज़्यादा केयर की ज़रूरत पड़ती है। और यहाँ पे ये देखिए मनी प्लांट की बेल लगी हुई है। मनी प्लांट winter season में इसी तरह से हो जाती है, ग्रोथ अच्छी नहीं होती है winter season में मनी प्लांट की। और यहाँ पर अपने आप ही ये देखिए मैरीगोल्ड के सीड निकलने स्टार्ट हो गए हैं, ज़मीन में अपने आप ही ग्रो होते रहते हैं। तो उम्मीद है आप लोगों को मेरा यह वीडियो पसंद आया होगा। पसंद आया हो तो प्लीज़ वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लीजिएगा।